आज फिर से पापा आपकी बहुत याद आ रही है आज न जाने उसने कौन सी हवा चलाई है आज फिर से पापा आपकी बहुत याद आई है याद इस कदर आई कि आँखो से सैलाब सबस बहगया याद इस कदर आई कि आँखों से सहलाब सा बह गया और आज फिर पापा आपकी याद बस एक याद बन कर रह गया जब कभी मन करता आपसे बात करने की आपकी फोटो से कर लिया करता हूं जब कभी मन करता आपसे बात करने की आपकी फोटो से कर लिया करता हूं बस फर्क इतना होता कि आप चुप और मैं बोला करता हूँ और ना जाने कौन सी गलती की हमने जो इतनी कड़ी सजा दे रहे हो आप पापा चाहे तो डाट लो या मार लो मुझे लेकिन अब तो वापस लोटाओ आप पापा चाहे तो डाट लो या मार लो मुझे लेकिन अब तो वापस लोटाओ आप बहुत से सपने थे मेरे बहुत से सपने थे मेरे जो पुरा ना कर पाया मैं और इतनी बदनसीब सी ये जिन्दगी मेरी की कभी आपके गले ना मिल पाया मैं और इतनी बदनसीब सी यह जिंदगी मेरी की कभी आपके गले न मिल पाया मैं कदम आगे बढ़ाने पे डर लगने लगता है कुछ गलत हुआ तो कौन संभालेगा मन यही सूचा करता है बहुत हिम्मत और ताकट दि आपने पर इसे सहने की सकती नहीं और पापा अब तो आजाओ आप आपके बिन्द मन कहीं लगती नहीं न जाने आपकी डाट को भी कुछ ऐसे मिस किया हूँ मैं बाबु बाइक धीरे चलाओ यहां मत जाओ वहां मत जाओ बहुत दिन हो गया यह भी नहीं सुना हूँ मैं बाबु बाइक धीरे चलाओ यहां मत जाओ वहां मत जाओ बहुत दिन हो गया यह भी नहीं सुना हूँ मैं एक बाब की कीमत क्या होती जिंदगी ने कुछ यूँ सिखाया मुझे एक बाप की कीमत क्या होती, जिन्दगी ने कुछ यूँ सिखाया मुझे, मेरा सब कुछ मेरे पापा को छीनकर इतना मुस्किल पाठ पढ़ाया मुझे मेरा सब कुछ मेरे पापा को जीन कर इतना मुश्किल पाठ पढ़ाया मुझे और क्या लिखू मैं आपके बारे में एक पिता को बता दे इतनी किसी कलम मैं ताकत नहीं फिर भी आख्री के दो लाइन सिर्फ आपके लिए उठाया जो हमने कलम आपकी याद लिखने इस कलम आपकी याद लिखने तो इस कलम ने भी सिर्फ जुका लिया एक बाप का ना होना क्या होता ये आज फिर पूरी दुनिया को बता दिया एक बाप का ना होना क्या होता आज फिर पूरी दुनिया को बता दिया झाल झाल